हे विद्यार थियों, वेलकम बैक, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है दुरून स्कूल में जवाहर नौधे विद्याले इंटरंस एक्जाम के वीडियो लेक्चर सीरीज में हम देख रहे हैं लेवल वन का पार्ट 16 इसमें हम सीखेंगे दश्मलों का गुणा और भाग, multiplication and division of decimal numbers पिछले वीडियो लेक्चर में हमने सीखा था कि दश्मलों वाली संख्याओं को जोडते कैसे हैं आपस में और उने घटाते कैसे हैं तो इस वाली वीडियो लेक्चर में हम सीखने वाले हैं decimal numbers को गुणा कैसे करते हैं और उनका भाग कैसे करते हैं तो शुरू करें, let's start हमारे pen drive and memory card courses भी available हैं आप उन्हें 910-950-6253 पर contact करके मंगा सकते हैं ये courses कुछ इस तरह से designed हैं कि आपका नौदे विद्याले का preparation बहुत ही आसान कर देंगे ये और नौदे विद्याले entrance exam आपको बहुत ही आसान लगेने लगेगा तो चलिए सीखते हैं दश्मलो संख्याओं का गुणा और भाग सबसे पहले हम सीखेंगे decimal numbers को multiply कैसे किया जाता है दश्मलो का गुणा देखो माल लो example आप लो आपके पास एक संख्या है 2.63 2.63 सबसे simple example सबसे पहले लेते हैं और 2.63 को आपको गुणा करना है 4 से तो आप क्या करोगे 2.63 को पहले लिखोगे 2.63 ऐसे लिख लो और उसके बाद गुणा करो 4 से गुणे 4 गुणा तो आपको आता ही है simple simple गुणा तो आता ही है पास आई ये value हमारे पास आई अब आपको सबसे tricky part यही है कि आपको दश्मलों कहां लगाना है ये जो decimal है उसको कहां लगाना है ये सबसे tricky part है तो इसको आप क्या करना जितने अंक के बाद इधर से गिनना इस्टार्ट करना एक दो दो अंक के बाद दश्मलों है इधर से तो आप नीचे भी इधर से गिनना इस्टार्ट करना यहां से दो अंक के बाद यहां से गिनना इस्टार्ट करना और दो अंक के बाद यहां दस्मलों लगा देना ठीक है बहुत ही आसान तरीका है जैसे इधर से आप गिनना स्टार्ट करोगे जितने आंके बाद यहां दस्मलो है उतने आंके बाद लगा दोगे और आपका एंसर आ गया लेकिन एक बात ध्यान देना कि जो गुणा है यह जिससे हमने गुणा किया है चार से उसमें कोई भी दस्मलो नहीं है तब यह पार्ट काम कर रहा यह ट्रिक काम कर रहा है आगे हम देखते हैं एक दूसरा क्वेशन लेते हैं जिसमें दोनों में दस्मलो होगा दूसरा क्वेशन हम लेते हैं सपोस करो आपके पास नंबर है 3.5 इंटू 1.2 पहले वाले क्वेशन में देखो इसमें दस्मलो नहीं था जबकि इसमें केवल दस्मलो था जिस संख्या में गुड़ा क्या जा रहा है उसमें ओनली दस्मलो था लेकिन इसमें नहीं था इस वाले क्वेशन में इसमें भी है तो इसको कैसे हल करेंगे देखो, आप लिखोगे यहाँ 3.5 into 1.2, जैसे आप गुणा करते हो, पहले साधारन गुणा कर लोगे, बिल्कुल सिंपल मल्टिप्लिकेशन पहले परफॉर्म कर लो, दो पचे, 10 को 0, हासिल 1, 2, 3, 6, 1, 7, ये हो गया, उसके बाद एक से गुणा करो, तो ये 5 हुआ और ये 3 हुआ, इसका मल्टिप्लिकेशन का रिजल्ट क्या आएगा, ये आएगा 0, ये 7, 5, 12 को 2, हासिल 1, और ये 3, 1, 4, ठीक है, अब हमें क्या करना है, ध्यान देना, यहीं ध्यान देने की जरूरत है, अब हमें क्या करना है, यहां से गिनना है, इस संख्या में कितने अंके बाद दसमलो है, एक अंक के बाद, और उसके बाद, उसके नीचे वाली संख्या में कितने अंक के बाद दसमलो है, इसमें भी एक अंक के बाद, तो दोनों मिला करके कितने अंक के बाद है, एक अंकिस में, एक अंकिस में खुल मिला कि दो अंक के बाद हमें दस्मलों लगाना है, तो इधर से गिनना स्टार्ट कर दो, ये एक, ये दो दो अंक के बाद यहाँ पे दस्मलों लगा दोगे तो आपका result क्या आएगा, आपका result आएगा 4.2 4.20 result आया 4.20 जिसको आप लिख सकते हो 4.2 भी लिख सकते हो है ना तो 4.2 ही हमारा ये result हो जाएगा राइट बहुत ही आसान तरीक है धीरे धीरे हम सीखते चलेंगे आप साथ साथ ट्रैक्टिस करते चलना चलो एक और question ले ले लेते हैं जिनमें दोनों में दश्मलों होगा तो एक और try कर लेते हैं उसके बाद हम भाग देना सीखते हैं तीसरा question हम लेते हैं 1.62 into 2.4 ये एक last question हम लेते हैं गुणे का उसके बाद हम भाग देना सीखेंगे तो देखो 1.62 हमने लिया है यहां लिखो 1.62 into 2.4 इसका जब हम गुणा करेंगे तो 4 दूनी 8 और ये 4 च्छे के 24 हासिल 2 बचा 4 एकम 4 दो 6 फिर 2 से गुणा करेंगे 2 दूनी 4 ये 2 च्छे के 12 को 2 हासिल 1 2 एकम 2 एक 3 ठीक है देखो अब यहां से ये 8 हुआ ये 4 चार 8 हुआ ये 6 2 8 हुआ और ये 3 हुआ अब इसमें 10 मलो आप बताओ खुद बताओ कहा लगाएंगे यहां से गिन्ना स्टार्ट करो 2 अंक के बाद इसमें 10 मलो है और 1 अंक के बाद इसमें 10 मलो है तो 2 और 1 दूनी मिला के हो गया तीन अंक के बाद हमें दस्मलो लगाना है एक बात ध्यान रखना हमेशा right side से ही जाना यानि कि इधर से ही हमेशा इधर की तरफ जाना आप दस्मलो लगाने के लिए तो तीन अंक के बाद हमें दस्मलो लगाना है तो कौन सा है हमारा एक, दो, तीन यहाँ पर दस्मलों हमारा लग जाएगा 3.888 तो हमारा एंसर हो जाएगा 3.888 यही हमारा एंसर है, राइट चलो, अब मुझे लगता है कि आपने गुणा सीख लिया होगा कि गुणा कैसे करते हैं आप हम आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं दश्मलों का भाग कैसे देते हैं सबसे पहले बिलकुल एक question से start करेंगे, सबसे आसान question से, हम भाग देते हैं मालो 4.2 है, और इसमें भाग देना है 2 का भाग देना है तो क्या करेंगे, simple division करेंगे जैसे हम करते हैं 2 का भाग देंगे 4.2 में 4.2 में, तो सबसे पहले, जो दश्मलो के इधर की संख्याए हैं, उनमें भाग देंगे, तो 2 दूनी, ये 4 आया, अब यहाँ पे बच्चा 0, यहाँ बच्चा 0, 4 में से 4 गया 0, अब ये दश्मलो बच्चा, यहीं पे आपको ध्यान देना है, ये दश्मलो बच्चा, इसको क 2 में भाग दोगे, पहले यहाँ 2 उतार लो गया, दश्मलो को यहाँ करने के बाद ही 2 उतारना, ध्यान रखना, तो 2 का 2 में भाग दोगे, तो 2 एक्म यहाँ पे 2 आएगा, और ये भी बच्चा 0, ठीक है, तो ये कट गया, लास्ट में फाइनल हमारा एंसर आया, 2.1, तो इस तरह से आपको जब भी दस्मलो दिखे, तो आप दस्मलो को इधर कर लेना, उसके बाद ही संख्या नीचे उतारना, यहाँ पे 2, देखो, हमें जब दस्मलो दिखा, तो हमने दस्मलो को इधर कर लिया, उसके बाद 2 को हमने नीचे उतारा, फिर आगे भाग जैसे हम दे वैसे हमने दे लिया अगला question थोड़ा सा और अच्छा question करते हैं दूसरा question हम लेते हैं मालो कि आपके पास होता 4.2 है यही question थोड़ा सा बदल करकर लेते हैं 4.2 है और आपको भाग देना होता 2.21 से तो क्या करते आप सबसे पहले वाले example में हमने देखा जो इसमें तो ऐसा थ की पहले वाला यह जिसमें भाग दिया जा रहा है वो उसमें दश्मल रहा है लेकिन जिससे भाग दिया जा रहा है उसमें decimal point नहीं है लेकिन इसमें दोनों में decimal point है है ना बात आप समझे रहो इसमें दोनों में decimal point है, तो हम क्या करेंगे, इसको ऐसे लिख लेना, इसको आप लिखना, 4.2 by 2.1, ऐसे लिख सकते हो आप इसको, ठीक है, अब इसमें उपर और नीचे दोनों 10-10 से गुड़ा कर दो, 10 उपर और 10 नीचे, तो कितना बचा, ये बचा 42 divided by 21, और इसको आप लिख सकते हो, 42 divided by 21, ऐसे लिख सकते हो ना, क्योंकि ये बटे का चिन है, या फिर भाग का चिन, एक ही होता है, तो 42 divided by 21, अब आसानी से हम बहुत ही सरलतम रूप में हमने इसको convert कर लिया, इसके बाद हम सीधे-सीधे भाग दे सकते हैं, तो 21 का भाग दोगे 42 में, तो इसका answer आएगा 21 दुना 42, तो इसका answer आजाएगा 2, दो जो है इसका भाग फल आजाएगा, तो इस तरह से हम दस्मलों का भाग देंगे, अगर दूनों संख्याओं में दस्मलों है, तो पहले दस्मलों को हटाने की कोशिस करेंगे, पहले क्या करेंगे, दस्मलों को हटाने की कोशिस जैसे एक और example हम लेते हैं, ये ध्यान रखना, ये बहुत अच्छा example है, एक example लेते हैं, माललो हमारे पास है 1.52, 1.52 है हमारे पास, और हमें भाग देना है इसमें, हमें इसमें भाग देना है 1.2 से, 1.2 से, तो आप, आपने पिछले question में देखा, कि जितना दस्मलो इसमें खिसकाएंगे, उतना ही दस्मलो इसमें भी खिसकाएंगे, तो बहुत ही short trick मैं आसान तरीका बता रहा हूँ, कि इसमें एक place इधर दस्मलो आप खिसकाना, तो इसमें भी एक place इधर खिसका देना, तो अब देखो, ये आसानी से आप इसको भाग दे सकते हो है ना, 12 से आप भाग दोगे, 15.2 में आप भाग दोगे 12 से, ठीक है, तो 12 से 15.2 में भाग दोगे, तो 12 कम ये 12 बचा, यहाँ पे बचा हमारे पास 3, 3 बचा, उसके बाद 10.2 हुआ गया, तो 10 मलों को हमने यहाँ लिखा, और नीचे हमने 2 उतार लिया, अब हमारे पास क्या बचा, अब हम भाग देंगे तो क्या होगा, 12 दूना ये 24 होगा, हमारे पास बचेगा, 8 बचेगा, 6, 2, 8 है, यहाँ पे 8 हमारे पास बचेगा, 8-6 पर बचेगा उसके आगे हम 0 बढ़ाएंगे फिर एक बार भाग देंगे तो 12-6-72 फिर 12-6-72 फिर 8 बचेगा फिर 0 उतारेंगे तो फिर यह ऐसे चलता जाएगा तो 1.26666 ऐसे आगे यह चलता जाएगा तो यही इसका answer हो जाएगा 1.266 यह 6-6 कई बार चलता जाएगा तो इसको हम लिख सकते हैं 1.27 एक question मैं आपको होमों के लिए देता हूँ आप उसका answer comment करके जरूर बताना देखो चवथा question मैं आपको देता हूँ 1.69 divided by 1.3 आप इसका answer comment करके बताना चलो फिर हमने आज सीखा कि दस्मलों का भाग कैसे देते हैं और दस्मलों का गुणा कैसे करते हैं ध्यान रखना अगर आप नौदय विद्याले की तैयारी करना चाहते हो चाहते हो कि आपका नौदय विद्याले में selection हो तो आप हमारे pin drive courses ले सकते हैं pin drive and memory card courses हमारे available हैं तो आप उन्हें 910-950-6253 पर contact करके ले सकते हैं इस वीडियो को like करना और अपने दोस्तों के साथ share करना आपके पास हर एक वीडियो का notification पहुंचता रहे इसके लिए आप चैनल को subscribe लेके bell icon ज़रू दबा लेना चलें फिर मिलते हैं आप लोगों से कुछ इसी दर के शानदार वीडियो के साथ कुछ अगले episodes में तब तक के लिए अलविदा धन्यवाद